So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करेंगे Vikas Lifecare के बारे में। So guys, Vikas Lifecare में काफ़ी दिनों से यहाँ पर खबरें चल रही थी, यहाँ पर स्टॉक्स को अलॉट करने की बातें चल रही थी और उसके लिए यहाँ पर कल मीटिंग बिठाई गई थी और कल मीटिंग आठ बजे के आसपास स्टार्ट हुई थी और यहाँ पर एक घंटे के अंदर ही मीटिंग ख़त्म हो गई थी गाइस। और यहाँ पर बिल्कुल उन्होंने क्या डिसीजंस लिए हैं इन 12 करोड़ शेयर्स के लिए, तो आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। और गाइस यहाँ पर Vikas Lifecare क्या बाय करना सही रहेगा, तो किस लेवल पे बाय करना चाहिए हमने, तो वो भी हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। और क्या टारगेट हो सकते हैं Vikas Lifecare में और कहाँ पर मिल रहा है ब्रेकआउट, वो भी हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। सो गाइस, काफ़ी कुछ बातें होंगी यहाँ पर Vikas Lifecare को लेकर, तो वीडियो को स्टार्ट करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ ही बेल आइकन को दबा देना, क्योंकि जब भी मैं कोई स्टैक स्टॉक के बारे में अपडेट दूँ तो आप तक पहुँच जाए। तो चलते हैं गाइस Vikas Lifecare के ऊपर। सो, यहाँ पर हम बात कर रहे हैं Vikas Lifecare limited के बारे में और वही अगर आप देखोगे तो कहीं ना कहीं स्टॉक में आज मॉर्निंग में हल्की सी गिरावट आई थी, बट स्टॉक फिर से रिकवर हो जाएगा गाइस, क्योंकि अभी तक ये न्यूज़ काफ़ी लोगों तक पहुंची नहीं है। और Vikas Lifecare यहाँ पर जो पिछले कई टाइम से हम जिस टारगेट के बारे में मैंने पहले भी वीडियो बनाया है इसके ऊपर, और जिन लेवल्स के बारे में, जिन टारगेट्स के बारे में हम बात कर रहे थे, वो टारगेट बिल्कुल अचीव होने वाले हैं। तो गाइस बिल्कुल यहाँ पर यहाँ पर अगर देखा जाए तो पाँच रुपये साठ पैसे के लेवल पे ये शेयर क्लोजिंग देता हुआ नज़र आया है। ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो पचास पैसे तक की बढ़त है, बिल्कुल पॉजिटिव है। ज़ीरो पॉइंट नाइन्टी परसेंट के हिसाब से बढ़त देखने को मिल रही है। मार्केट कैप इसका है 595.57 करोड़ के आसपास का। और आज अगर आप देखोगे तो पाँच रुपये अस्सी पैसे पे ये शेयर ओपन हुआ था, पाँच रुपये अस्सी पैसे का ही हाई लगा और सीधा लो लगाया था पाँच रुपये पचपन पैसे, बट अभी भी दिन बाकी है, ऊपर जाने की पूरी कोशिश रहेंगी। और यहाँ पर आप देख सकते हो guys, Vikas Lifecare Ltd approves allotment of 12 crore 15 lakh equity share to Q I Bs. Q I Bs का मतलब क्या है? क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर्स इन्हें कहा जाता है। और कोई भी शेयर अगर यहाँ पर अगर चीज़ में समझाने की कोशिश करूँ तो कंपनी ऐसा क्यों करती है, तो गाइस यहाँ पर सीधा सा फंडा है, कि अगर कंपनी को पैसों की अगर ज़रूरत होती है तो यहाँ पर कंपनी के शेयर्स अलॉट करता है और वो यहाँ पर क्यू आई बीज़ को बेचने की कोशिश करता है। यहाँ पर कई सारी चीज़ें होती हैं, कई सारे बायर्स होते हैं, कई सारे बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स होते हैं और यहाँ पर क्यू आई बीज़ यानी क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल्स बायर्स को इसीलिए यहाँ पर उनका नाम ज़्यादा आता है, क्योंकि जब भी इनको शेयर्स बेचे जाते हैं तो उनका जो प्रोसेस होता है वो काफ़ी ईजी होता है और यहाँ पर वो पहले से ही स्टॉक में स्टडी करके बैठे रहते हैं और सीधा वो स्टॉक में इन्वेस्ट कर देते हैं। तो गाइस यहाँ पर 12 करोड़ 50 लाख के आसपास का यहाँ पर अप्रूव किया गया है अलॉटमेंट। यहाँ पर बिल्कुल क्यू आई बीस यहाँ पर आ गए हैं, क्यू आई बीस की एंट्री हो गई है। और बात करें अगर, अ, मीटिंग की तो कल आप देख सकते हो एट थर्टी पी एम के आसपास का मीटिंग, अ, स्टार्ट हुई थी और नाइन पी एम के आसपास ये मीटिंग क्लोज़ हो गई थी। और इसी मीटिंग के बीच यहाँ पर, अ, देखा जाए तो डिसीज़न लिया है और बिल्कुल यहाँ पर आप देख सकते हो गाइस, अ, 12 करोड़ 50 लाख यहाँ पर अप्रूव किए गए हैं। यहाँ पर क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल्स बायर्स बिल्कुल यहाँ पर आ गए हैं, इनकी एंट्री यहाँ पर हो गई है। तो गाइस काफ़ी, अ, बड़ी न्यूज़ है इनके शेयर होल्डर्स के लिए। और यहाँ पर चार्ट्स हमने पहले भी कई बार डिस्कस किए थे और कई बार हमने बोला भी था ख़रीदारी करने के लिए, और जिन जिन लोगों ने बाय किया होगा अच्छा प्रॉफिट उन्होंने कमाया होगा। यहाँ पर आप देख सकते हो अपसाइड डाउन्स मोमेंटम्स थे, ब्रेकआउट मिलते ही स्टॉक ने आठ रुपये का हाई भी लगाया था, फिर यहाँ से वही पैटर्न है और आज इसमें ब्रेकआउट भी मिल गया है। ब्रेकआउट मिला है यानी आठ रुपये का जो लेवल है वो इजी अचीव होने वाला है गाइस। तो यहाँ पर Vikas Lifecare क्यू आई बीस की एंट्री यहाँ पर हमने देखी, यहाँ पर हमने ब्रेकआउट्स देखे, टारगेट्स हमने देख लिए और बारह करोड़ पचास लाख शेयर्स यहाँ पर बाय करेंगी क्यू आई बीस। तो बिल्कुल गाइस यहाँ पर, अ, पॉजिटिव न्यूज़ है ये इसके शेयर होल्डर्स के लिए और Vikas Lifecare के लिए भी। वीडियो अच्छा लगा होगा, वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.